तीमुथियूस के नाम पॉलूस प्रेवित की दूसरी पत्री दूसरा अध्याए इसलिए हे मेरे पुत्र तो उस अनुग्रह से जो मसी ईश्यू में है बलवन्त हो जा और जो बातें तुने बहुत गवाहों के सामने मुझ से सुनी है उन्हें विश्वासी मनुश्यों को सौप दे जो औरों को भी सिखाने की योग्ये हों मसी ईश्यू की अच्छे योधा की नाई मेरे साथ दुख उठा जब कोई योधा लडाई पर जाता है तो इसलिए कि अपने भरती करने वाले को प्रसंद करे अपने आपको संसार के कामों में नहीं फसाता फिर अखाले में लड़ने वाला यदि विधी के अनुसार न लड तो मुकुट नहीं पाता जो ग्रहस्त परिश्रम करता है फल का अंच पहले उसे मिलना चाहिए जो मैं कहता हूं उस पर ध्यान दे और प्रभू तुझे सब बातों की समझ देगा येश्यू मसी को स्मरन रख जो दाउत के वंच से हुआ और मरे हुँं में से जी उठा और मेरे सुसमचार के अनुसार है जिस के लिए मैं कोकर्मी की नाई दुख उठाता हूं यहां तक की कैद भी हूं परंतु परमेशर का वचन कैद नहीं इस कारण मैं चुने हुए लोगों के लिए सब कुछ सहता हूं कि वे भी उस उध्धार को जो मसी ईश्यू में है अनंत म हिमा के साथ पाएं यह बात सच है कि यदि हम उसके साथ मर गए हैं तो उसके साथ जिएंगे भी यदि हम धीरत से सहते रहेंगे तो उसके साथ राज्य भी करेंगे यदि हम उसका इनकार करेंगे तो वे भी हमारा इनकार करेगा यदि हम अविश्वासी भी हो तो भी वे व तरक वितरक न किया करें जिन से कुछ लाब नहीं होता बरन सुनने वाले बिगड जाते हैं अपने आपको परमेश्वर का ग्रहन योग्य और ऐसा काम करने वाला ठहराने का प्रयत्न कर जो लजित होने न पाए और जो सत्य के वचन को ठीक रीती से काम में लाता हो पर अशु बखवाद से बचार है क्योंकि ऐसे लोग और भी अभक्ती में बढ़ते जाएंगे और उनका वचन सले घाओ की नाई फैलता जाएगा खुमिन्यूस और फिलेतुस उन्हीं में से हैं जो यह कहकर कि पनुरुथान हो चुका है सत्य से भटक गए हैं और कितनों के विश्व पास को उलट पुलट कर देते हैं तो भी परमेश्वर की पक्की नेव बनी रहती है और उस पर यह छाप लगी है कि प्रभु अपनों को पहचानता है और जो कोई प्रभु का नाम लेता है वे अधर्म से बचा रहे बड़े घर में न केवल सोने चांदी ही के पर काठ और म अवित्र ठहरेगा और स्वामी के काम आएगा और हर भले काम के लिए तैयार होगा जवानी की अभिलाशाओं से भाग और जो शुद्ध मन से प्रभु का नाम लेते हैं उनके साथ धर्म और विश्वास और प्रेम और मेल मिलाप का पीछा कर पर मूर्खता और अविद्या के विवादों से अलग रहे क्योंकि तु जानता है कि उन से जगले होते हैं और प्रभु के दास को जगडालू होना न चाहिए पर सब के साथ कोमल और शिक्षा में निपुण और सहनशील हो और विरोधियों को नमरता से समझाए क्या जाने पर मेश्वर उन्हें मन के से छू जाए